नमस्ते दोस्तों, सेवन सेंस यूट्यूब चैनल में मैं विकास बोपिनवार आप सभी ट्रेडर्स का तहे दिल से स्वागत करता हूं। आज के इस वीडियो में हम long पोजीशन और शॉर्ट पोजीशन क्या होते हैं उसे समझने वाले हैं। तो चलिए आज के इस शानदार सेशन को स्टार्ट कर देते हैं। देखिए, कोई भी ट्रेड जब कंप्लीट होता है तो उसमें दो चीज़ें आना बहुत ज़रूरी है। एक तो किसी शेयर्स की खरीदी और उसी की बिक्री, यानी कि खरीदना और बेचना, ये दोनों जब एक ट्रेड से सम्मिलित होते हैं तब हम बोलेंगे कि एक ट्रेड यहाँ पे कंप्लीट हो जाता है। ठीक है, आप किसी चीज़ को खरीदते हो तो आप जब तक उस चीज़ को बेचते नहीं हो तब तक वो ट्रेड कंप्लीट नहीं होगा। ठीक है, तो इसमें दोनों चीज़ें आनी चाहिए, उस चीज़ की खरीदी भी और उस चीज़ की बिक्री भी आएगी, तभी ये ट्रेड हमारा कंप्लीट हो जाएगा। तो ये ट्रेड जो है खरीदना और बेचना आप दो तरीके से कर सकते हो। ठीक है, अब जनरली नॉर्मली क्या होता है कि हम किसी चीज़ को पहले खरीदते हैं और फिर कुछ दिन बाद जब उसका रेट बढ़ता है तो हम उसे बेचते हैं और हमारा प्रॉफिट हम यहाँ पे डिजर्व करते हैं दोस्तों। ठीक है, तो इसे बोलेंगे हम long पोजीशन वाला ट्रेड। long पोजीशन में क्या कर रहे हैं हम, पहले तो खरीदी कर रहे हैं, फिर जब उसका प्राइस बढ़ रहा है तो हम बेच रहे हैं, तो इसे बोलेंगे हम long पोजीशन। पहले खरीदना बाद में बेचना, है ना। तो इसके विपरीत में हम देखते हैं कि क्या है शॉर्ट पोजीशन। शॉर्ट पोजीशन में क्या होगा, long पोजीशन के उल्टा होगा। यहाँ पे पहले ही आपको उस चीज को बेचना है जो आपके पास है ही नहीं, है ना। लेकिन यहाँ ये ट्रेडिंग है तो शेयर मार्केट में ये चीज़ आपके पास नहीं भी हुआ तो चलेगा, आप उस चीज़ को पहले ही बेच सकते हो और बाद में उसे एक बार खरीदना होगा ताकि आपका ट्रेड कंप्लीट हो जाए, है ना। सिर्फ आप बेचोगे तो वो कंप्लीट नहीं हो रहा है, आप बेचोगे फिर आपको उसे खरीदना भी होगा तभी वो ट्रेड कंप्लीट होगा। अब ये यहाँ पे उल्टा है, इसके लिए हम यहाँ पे इसे शॉर्ट पोजीशन बोल रहे हैं। long पोजीशन जैसे हम नॉर्मली करते हैं, कम कीमत पर खरीदना ज़्यादा कीमत पर बेचना, लॉन्ग टर्म पोजीशन हो जाएगा आपका। और पहले ही आप खरीद रहे हो और बाद में बेच रहे हो ना। अब प्रॉफिट कब होता है कि जब हम खरीदते कम कीमत पर है, बेचते ज़्यादा कीमत पर है, तभी हमें प्रॉफिट होता है। तो यहाँ ये शॉर्ट पोजीशन है यानी उल्टा है। तो यहाँ पे हम जब बेचते हैं, पहले ही बेचते हैं तो बेचना हमारा ज़्यादा होना चाहिए खरीदने से। जब हम बाद में खरीदेंगे तो उसका कीमत कम होना चाहिए। जब पहले बेचा तो ज़्यादा कीमत पे बेचा और बाद में खरीदा तो कम कीमत पे खरीदा, तभी हम इसमें जो डिफरेंस है वो हमारा प्रॉफिट हो जाएगा। ठीक है, आशा करता हूँ मैं जो बताना चाहता हूँ आप तक चीज़ पहुँच रही है। ठीक है, चलिए इसे थोड़ा डायग्रामेटिकली समझ लेते हैं long पोजीशन और शॉर्ट पोजीशन को।
देखो हमने बोला long पोजीशन कब होता है, जब मार्केट चढ़ रहा होता है। मार्केट चढ़ना यानी शेयर मार्केट की भाषा में हम बोलेंगे बुलिश मार्केट है। बुलिश, बैल बोला ना हमने, बैल तो ऊपर चढ़ता है, तो ये बैल है, बुलिश मार्केट है जो बढ़ रहा है यहाँ पे। तो बुलिश मार्केट जब होता है तब हम क्या करते हैं, कम कीमत पर जब मार्केट डाउन होता है तब हम उसे खरीद लेते हैं और हमें पता होता है, हमारा अंदाज़ा होता है कि अब मार्केट चढ़ेगा, तो हम चढ़ने के बाद में उसे कहीं ना कहीं बेच देते हैं दोस्तों, ठीक है। तो ये हमारा नॉर्मल जो चलता है, खरीदी जो है कम कीमत पर, बेचना जो है ज़्यादा कीमत पर और प्रॉफिट हम ले लेते हैं, तो इसे बोलते हैं हम long पोजीशन। अब इसके विपरीत में जब मार्केट बढ़ा हुआ होता है ऑलरेडी और उसके बाद में जब गिरना स्टार्ट हो जाता है ना, तो बढ़ा हुआ जब होता है तब हम क्या करते हैं, उसको बेच देते हैं, सेल करते हैं। देखो यहाँ पे भी हमने जब बढ़ा था सेल किया, तो यहाँ पे भी जब बड़ा होता है सेल करते हैं, लेकिन यहाँ पे मार्केट डाउन होने लगता है। तो जैसे ही मार्केट गिरता है, गिरने के बाद हम उसकी खरीदी करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे भी वही हो रहा है कि बेचना ज़्यादा कीमत पे है, खरीदना कम कीमत पे है। तो हम पहले ही बेच रहे हैं यहाँ पे जो चीज़ हमारे पास नहीं होती है, लेकिन शेयर मार्केट में ऐसा होता है कि जो चीज़ आपके पास नहीं आप उसे बेच सकते हो और कुछ दिन बाद आपको खरीदना भी होता है ताकि आपका पूरा ट्रेड कंप्लीट हो जाए और यहाँ से आप प्रॉफिट आपका बना लेते हो दोस्तों। ज़्यादा पे बेचा, कम पे खरीदा, यहाँ पे भी आपने कम पे खरीदा, ज़्यादा पे बेचा, तो दोनों तरफ में आपका प्रॉफिट है। लेकिन देखो यहाँ पे पहले ही खरीदी है, बाद में बेचना है तो long पोजीशन, पहले बेचना है बाद में खरीदना है तो शॉर्ट पोजीशन। बस यही मैं बताना चाहता हूँ आपको। अब ये जो long position short position है, इसमें हम स्टॉप लॉस क्या होता है और कहाँ पे उसे रखना है ये थोड़ा सा समझेंगे। वैसे स्टॉप लॉस तो बड़ा टॉपिक है, उसे हम बाद में डिस्कस करेंगे, लेकिन इस चीज़ में स्टॉप लॉस का पोजीशन कहाँ है, जगह कहाँ है, वो हमें बताना जरूरी है। तो यहाँ पे हमने आपको प्रॉफिट बचा बताया है। प्रॉफिट मतलब क्या, जो बेचा है वो प्राइस ज़्यादा होना चाहिए खरीदी से, ठीक है, तभी जाकर के तो प्रॉफिट होगा। तो दोनों केस में आप देखो, जो बेचना है वो तो ज़्यादा ही है खरीदी से, बेचना जो है वो ज़्यादा ही है खरीदी से, तो दोनों केस में आपका प्रॉफिट बन रहा है, ठीक है। नेक्स्ट हम यहाँ पे देखते हैं स्टॉप लॉस वाला जो मैंने आपको बोला था। देखो ये हमारा long पोजीशन वाला है, ठीक है, ग्राफ चढ़ रहा है, बुलिश मार्केट है। ये हमारा शॉर्ट पोजीशन है, ग्राफ उतर रहा है, मार्केट गिर रहा है, बियरिश मार्केट है, है ना। बियर हमने बोला था भालू जो सुस्ताड़ पड़ा होगा तो गिर जाएगा, या फिर बियर पीने वाला इंसान भी गिर जाएगा, है ना। तो ये गिर रहा है, बियरिश मार्केट है, ये बुलिश मार्केट है। long पोजीशन वाला क्या करेगा, यहाँ बुलिश मार्केट में कम प्राइस पे एंट्री मारेगा, यहाँ पे वो स्टॉक को खरीदेगा और जब प्राइस बढ़ेगा तो वो उसे बेच के अपना प्रॉफिट कमा लेगा दोस्तों। तब ये स्टॉप लॉस क्या होता है, स्टॉप लॉस माने थोड़ा सा रिस्क होता है। जैसे आपने यहाँ पे 100 पे चीज़ को खरीद लिया, उस स्टॉक को खरीद लिया और 400 पे बेच दिया। चलो मान लो अगर ये ग्राफ चढ़ने की बजाय उतर जाता ठीक है। अब ये सौ को है, पचास तक उतर जाता तो आपका पचास का नुकसान हो जाता मेरे भाई, है ना। तो आपने क्या करना है, एक लिमिट लगा देना है भाई, अगर ये ग्राफ गिर भी जाता है तो मैं दस रुपये का जो नुकसान है वो मैं बियर कर सकता हूँ, वो मैं आ, सहन कर लूँगा, ठीक है। लेकिन नाइन्टी तक ही, दस रुपये तक का ही लॉस मैं पूरा सहन कर सकता हूँ। तो ये सौ रुपये से जब तक नौ नाइन्टी नहीं हो जाता आपका स्टॉक बिकेगा नहीं, है ना। तो आपने सौ में खरीदा, अगर ये उल्टा भी जाता है नाइन्टी तक जब तक नहीं जाएगा ये बेचा नहीं जाएगा दोस्तों, ठीक है। आपका मानना तो है कि मार्केट अभी चढ़ेगा, सब कुछ अच्छी अच्छी चीज़ें हो रही है, मार्केट तो चढ़ेगा ही, तो चढ़ना ही चाहिए। लेकिन चलो मान लो आपका अंदाज़ा गलत हो गया, मार्केट गिरने लग गया, तो नाइन्टी तक जब आएगा तो ये मार्केट आपका जो शेयर है वो बिक जाएगा और आपका दस रुपये का लॉस हो जाएगा यहाँ पे दोस्तों, ठीक है। तो चलो मान लो ज़्यादा प्रॉफिट तो नहीं, लेकिन आपका लॉस होने से, ज़्यादा लॉस होने से आप बच गए, है ना। आपने दस पे ही स्टॉप लॉस लगा दिया था, दस रुपये पे ही, कि मेरा स्टॉप लॉस जो है नाइन्टी पे मैं लगा रहा हूँ, मेरा दस रुपये नुकसान चलेगा, ज़्यादा नुकसान मैं नहीं ले सकता, लेकिन तो दस रुपये का ले सकता हूँ। तो आपने दस रुपये की यहाँ पे रिस्क ली है, तो वही जो रिस्क ले रहे हैं आप उसको स्टॉप लॉस बोलना है, ठीक है। तो यहाँ पे आपका दस रुपये का नुकसान हो जाएगा अगर मार्केट उल्टा चलता है तो। तो देखिए यहाँ पे मैं आपको ये बताना चाहता हूँ, लॉन्ग पोजीशन में जब आप शेयर को खरीदते हो और बाद में बेचते हो, अगर ज़्यादा पे बेच दिया तो आपको प्रॉफिट होगा ऊपरी साइड में, है ना। और ऊपरी साइड में मतलब जब तक प्राइस बढ़ते हैं तो आपको प्रॉफिट होता है लॉन्ग पोजीशन में, और आपका स्टॉप लॉस यहाँ नीचे लगाना होता है। जैसे आपका करंट प्राइस जो है सौ रुपये, तो आपका स्टॉप लॉस आपने कहाँ पे लगाया, नाइन्टी पे लगाया, तो कम पे आपने स्टॉप लॉस लिया, जो भी आप रिस्क ले रहे हो वो स्टॉप लॉस नीचे आएगा। अब इसके उल्टा हम शॉर्ट पोजीशन में यहाँ पे देखते हैं कि शॉर्ट पोजीशन में क्या होता है। शॉर्ट पोजीशन में ये हमारा एंट्री है, हम स्टॉक लेने को यहाँ आ गए, है ना। तो यहाँ पे हमने स्टॉक लिया नहीं है, स्टॉक यहाँ पे हमने बेचा है, सेल किया है। पहले ही हम यहाँ पे सेल कर देते तो पाँच सौ रुपये पे हमने सेल कर दिया, और जब हम एग्जिट हो जाएंगे तो हमें एक बार उसे बाय भी करना होता है। तो यहाँ पे हमने पाँच सौ को बेच दिया और डेढ़ सौ को यहाँ पे बाद में जब मार्केट गिर रहा है उसको खरीदी कर लिया, तो यहाँ पे हमने प्रॉफिट बना लिया। तो यहाँ पे एंट्री, यहाँ पे एग्जिट, तो नीचे की तरफ हम प्रॉफिट बनाते हैं। जितना ज़्यादा मार्केट गिरेगा उतना हमारा प्रॉफिट होगा दोस्तों। यहाँ पाँच सौ पे हमने बेच दिया, डेढ़ सौ में खरीदा तो प्रॉफिट साढ़े तीन सौ रुपये यहाँ पे बन रहा है, क्योंकि मार्केट गिर रहा है ना, क्योंकि आपने ज़्यादा पैसे पे उसे बेच दिया और खरीदी कर लिया बाद में कम पैसे में। तो ये शॉर्ट पोजीशन में जो आपका प्रॉफिट बनता है वो मार्केट गिरने से बनता है, बियरिश होने से गिरता है, डाउन ट्रेंड चलने से बढ़ता है, तो आपका प्रॉफिट नीचे गिरेगा तो बनेगा, इसलिए प्रॉफिट यहाँ पे नीचे लिखा हुआ है। और ये स्टॉप लॉस क्या है, अगर मार्केट बढ़ेगा है ना, तो आपको खरीदी भी बढ़े हुए रकम पर करना पड़ेगा और आपका लॉस हो जाएगा। आपने पाँच सौ को बेच दिया और बाद में अगर आप साढ़े पाँच सौ को उसको खरीदते हो तो पचास रुपये तो आपका नुकसान हो जाएगा ना। तो ऊपर में आपको स्टॉप लॉस लगाना है कि भाई मार्केट तो नीचे गिरेगा, लेकिन अगर ये चढ़ा भी तो पाँच सौ तीस रुपये तक मैं, यानी कि तीस रुपये का नुकसान मैं झेल सकता हूँ, है ना, बियर कर सकता हूँ तीस रुपये का नुकसान। तो आपने क्या करना है, पाँच सौ तीस पे स्टॉप लॉस लगा देना है। यानी कि आप बोल रहे हो अगर मार्केट चढ़ता भी है तो ज़्यादा से ज़्यादा मेरा तीस रुपये का नुकसान हो जाए, उसके ज़्यादा मैं नहीं बियर करूँगा। तो अगर पाँच सौ तीस होता है तो मेरे अकाउंट में एक खरीदी कर लेना तुमने, है ना। हम उसको ऑर्डर दे देते हैं, वो खरीदी हो जाता है और हमारा तीस रुपये का ही लॉस हो जाता है। उससे ज़्यादा भी अगर वो बढ़ता है तो हम उस लॉस से बच जाते हैं, तो उसको हम बोलते हैं स्टॉप लॉस, ठीक है। एक लिमिट लगा देना होता है। लेकिन यहाँ पे हमने स्टॉप लॉस नीचे लगाया और यहाँ शॉर्ट पोजीशन में हमें स्टॉप लॉस ऊपर लगाना होता है दोस्तों। तो देखिए ये शॉर्ट पोजीशन प्रॉफिट कब होगा, जब मार्केट गिरेगा तो प्रॉफिट होगा, और ये स्टॉप लॉस हमें ऊपर लगाना होता है। जो भी करंट प्राइस है हमारा पाँच सौ रुपये हमने यहाँ पे बेच दिया था, तो इसके ऊपर हमें स्टॉप लॉस लगाना होता है, जैसे पाँच सौ तीस पे हमने लगा दिया, ठीक है। तो यही दो चीज़ें मैं आपको समझाना चाहता था और ये चीज़ें आप आसानी से समझ भी हो गए दोस्तों। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा, पसंद आया होगा, तो इस वीडियो को लाइक करना है, शेयर करना है और कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर करना है दोस्तों। और उन लोगों से दरखास्त है जिन लोगों ने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और उसके बाद आने वाले बेल आइकन को क्लिक करिएगा ताकि आने वाले हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिले और आपको ये सारा StockMarket का बेसिक्स जो है क्लियर हो जाए और आने वाले कुछ दिनों में आप भी एक अच्छे ट्रेडर बने दोस्तों, और अपने दोस्तों में इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है। तो फिर मिलते हैं एक और बेहतरीन वीडियो के साथ में, तब तक के लिए बाय बाय।